नमस्कार प्यारे दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है Eklavya IAS Academy में और आपके साथ मैं हूँ सतीश कुमेटी। दोस्तों, आप सभी दर्शकों का जिन्होंने हमारे एस्पिरेंट्स रीच आउट प्रोग्राम का हिस्सा बनकर लाइक्स और प्यारे प्यारे कमेंट्स हमारे साथ साझा किए हैं, तहे दिल से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। उन सभी दोस्तों का जिन्होंने हमारे एकेडमी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया है, एकेडमी की तरफ से आभार व्यक्त करता हूँ। दोस्तों, आपकी तरफ से आने वाली प्रतिक्रियाएँ हमारे इस प्रयास को और भी ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए हमें प्रोत्साहित करती हैं। हम इस बात की भी आशा करते हैं कि इस वीडियो लेक्चर के साथ आगे आने वाली जो भी वीडियो लेक्चर्स होंगी उन पर भी आप अपनी प्रतिक्रियाएँ देते रहेंगे और एकेडमी का हिस्सा बनने के लिए हमारे इस चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। सो दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा भारतीय वित्तीय बाजार, Indian financial market. But before continuing the video lecture series, I'm going to share you something. Next video thumbnails. यहाँ पे जो अगली वीडियोस आएंगी, यहाँ पे जो अगली वीडियोस आने वाली हैं, जो अपकमिंग वीडियोस हैं, उनके थंबनेल एक ब्लर फॉर्म में आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। सो, जो Indian Financial Market है, it is quite huge. तो आपको जो आज हम डिस्कस करेंगे वो इसका बेसिक इंट्रोडक्शन है, बेसिक फॉर्म है, जिसमें आप ये जानेंगे कि जो Indian Financial Market है वो काम कैसे करता है और इसके अंदर वो कौन से रेगुलेटर्स हैं जो इसको नियंत्रित करते हैं, रेगुलेट करते हैं। सो, आज का जो हमारा टॉपिक होगा कंप्लीटली फोकस होगा Indian Financial Market के प्राइमरी सेक्शन पे। उसके बाद यहाँ पे जो बैंकिंग, सिक्योरिटी मार्केट जिसको आप शेयर मार्केट के नाम से भी जानते हैं, और इंश्योरेंस सेक्टर, इसको भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो, अब हम यहाँ देखते हैं कि Financial Market क्या होता है। दोस्तों देखिए, दो शब्दों का यहाँ पे मेल है, फाइनेंशियल और मार्केट। जब हम बात करते हैं मार्केट की तो आपको ये बात दिमाग में आ जाती है, जहन में आ जाती है कि मार्केट में कोई एक बायर होगा और कोई एक सेलर होगा, एक विक्रेता और एक यहाँ पे ग्राहक होगा, खरीदार होगा। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि जो Financial Market है इसके अंदर में भी कुछ लोग विक्रेता होते हैं, कोई बेचने वाला होता है और कोई खरीदने वाला होता है। इसीलिए जहां पे भी आपको बायर और सेलर का एक कॉन्सेप्ट मिलता है देखने को, वहां पे हम समझ जाते हैं कि it is a kind of market, ये एक तरह का बाजार है। तो वित्तीय सेवाओं का जो यहाँ पे लेन देन होता है, वित्तीय वस्तुओं का जो यहाँ पे लेन देन होता है, उसे भी हम यहाँ पे मार्केट के रूप में ही जानते हैं, but it is termed as the financial market, वित्तीय बाजार। यहाँ पे आपके सामने जो स्टेटमेंट दिए हुए हैं इस पे आप देख सकते हैं कि जो Financial Market है वो किन से जुड़ा हुआ है, एक बैंकिंग, इंश्योरेंस और सिक्योरिटी, ये तीन चीजें आपके सामने हैं, ये Financial Market का हिस्सा बनती हैं। सो दोस्तों, हमने जाना कि Financial Market basic understanding क्या होती है।
अब इसमें देखते हैं कि जो Financial Market है उसके प्लेयर्स कौन होते हैं, कौन-कौन लोग Financial Market का हिस्सा होते हैं। पहली चीज़, यहाँ पे बैंकिंग कंपनी होती है, जैसे कि आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जानते हैं, एक्सिस बैंक जानते हैं, पंजाब नेशनल बैंक, ये सारी बैंकिंग जो कंपनी होती हैं ये वित्तीय बाजार यानी कि Financial Market का हिस्सा होती हैं। सेकंड, यहाँ पे जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज हैं, जैसे कि आपके सामने मैंने पिक्चर्स भी रखे हैं ताकि आपको ये क्लियर कट अंडरस्टूड हो कि एनबीएफसी के बारे में अगर आप कभी बात करें तो वो कौन-कौन सकते हैं, जस्ट लाइक टाटा कैपिटल और LIC, non banking financial company. एक बैंकिंग हो गया जो बैंकिंग सेवाएँ देता है, और नॉन बैंकिंग जो बैंकिंग से थोड़ी अलग सेवाएँ होती हैं, जो कंप्लीट बैंकिंग सिस्टम का पार्ट नहीं होता है। इसके अंतर्गत इसे हमें अगर हिंदी में जानना है तो non, non banking financial companies को गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों के नाम से भी हम इसे जानते हैं। सो, ये था second. Now third one is firms, यानी कि कुछ कंपनियाँ होती हैं, कुछ लोगों का समूह होता है जो बिजनेस करते हैं, तो इनको फर्म्स या फिर बिजनेस के नाम से भी आप जानिए या कंपनियों के नाम से जानिए, ये लोग भी Financial Market का हिस्सा होते हैं क्योंकि इनको कुछ पैसे की रिक्वायरमेंट होती है, जस्ट लाइक टेकिंग लोन्स और इशूइंग शेयर्स। यहाँ पे शेयर इशू करके भी पैसे की जो ज़रूरत होती है वो ये कंपनियाँ पूरी करती हैं। And now the last one is individual, यानी कि आपके और हमारे जैसे एक एक व्यक्ति, ये लोग भी Financial Market का हिस्सा होते हैं। I think you are thinking about how can, uh, an individual be the part of Financial Market, कैसे एक इंडिविजुअल, कोई एक व्यक्ति विशेष Financial Market का हिस्सा होता है। दोस्तों देखिए, यहाँ पे एक निवेशक के रूप में एक जो इंडिविजुअल होता है, कोई व्यक्ति होता है, वो भी Financial Market का हिस्सा होता है। हमारे आपके बीच में कोई ऐसे लोग भी होंगे जो शेयर मार्केट को अच्छे से जानते होंगे और वहाँ किसी ना किसी कंपनी के जो शेयर्स होते हैं उस पर पूंजी लगाते होंगे, उस पर अपना पैसा लगाते होंगे फॉर the better outcome, यानी कि कुछ और अर्निंग करने के लिए ऐसे शेयर पे जो पैसा लगाया जाता है, निवेश उसे कहा जाता है, ऐसे भी लोग यहाँ पे Financial Market का हिस्सा होते हैं। यहाँ पे अब हम देखते हैं कि जो Financial Market है, भारतीय वित्तीय बाजार है, उसका ब्रॉड कैटेगराइजेशन कैसे है, हम यहाँ पे कैसे वित्तीय बाजार को समझते हैं। फर्स्ट, अब यहाँ पे जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है वो बटे हुए हैं दो हिस्सों में, एक बैंकिंग और दूसरा है नॉन बैंकिंग। बैंकिंग और गैर बैंकिंग, दो पार्टीशन मैंने आपके सामने, दो, अ, सेपरेशन रखे हैं आपके सामने, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और बैंकिंग वाला जो सेक्टर है, बैंकिंग वाला जो सेक्शन है, इसके अंदर में इसका रेगुलेशन यानी इसका नियामक कौन होता है, आरबीआई। यानी सभी बैंकों के ऊपर एक बैंक होता है जिसे हम आरबीआई कहते हैं, और ये यहाँ पे कुछ नियम बनाता है और इसके अकॉर्डिंग इसी की दिशा निर्देश के अंदर में बाकी बैंकिंग जो कंपनियाँ होती हैं जैसे SBI, Axis bank, ICICI bank, ढेरों ऐसी बैंक हैं यहाँ पे, आप उदाहरण उसका देख सकते हैं। बैंकिंग क्षेत्र से जुड़ी हुई, बैंकिंग क्षेत्र से जुड़ी हुई सभी कंपनियाँ आरबीआई के दिशा निर्देशों का पालन करती हैं। उसके बाद आता है नॉन बैंकिंग, इसमें भी दो हिस्से आपको देखने को मिलेंगे। अब जो ये नॉन बैंकिंग कंपनीज हैं ये क्या करती हैं, जैसे कि एनबीएफसी मैंने बोला था नॉन बैंकिंग कंपनीज, ये क्या करेंगी, ये भी आरबीआई के कुछ नियमों को मानेंगी। तो ऐसे में आरबीआई के रेगुलेशन भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे और यहाँ पे अदर यानी कि जो दूसरे, एक तो नॉन बैंकिंग को आरबीआई खुद यहाँ पे डायरेक्शन देता है यानी कि उसका रेगुलेटर होता है, नियामक होता है, और दूसरी तरफ पे दूसरे भी ऐसे गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थान हैं, गैर बैंकिंग जो कंपनीज हैं वो भी हैं जिनमें आरबीआई के दायरे से बाहर आके जो काम करते हैं, जैसे कि एलआईसी और जीआईसी इसके एग्जाम्पल हैं। सो, अब डिस्कस करते हैं कि आरबीआई के अंडर आने वाले वो कौन-कौन से बैंकिंग इंस्टीट्यूशंस हैं। फर्स्ट जो हमने आपके सामने एक ये जो पिक्चर है इसी को हम एक्सप्लेन करते हैं। यहाँ पे ये जो स्ट्रक्चर फॉर्म में एक फ्लो चार्ट जो आप देख रहे हैं वो मैंने आरबीआई की वेबसाइट से लिया है। उसकी जो डिटेल्स बीच-बीच में पब्लिश होती रहती हैं तो वहाँ से ही मैंने आपके सामने ये फ्लो चार्ट लिया हुआ है ताकि आपको ये बेटर अंडरस्टैंडिंग हो जाए फ्रॉम the genuine source. ये एक जो ऑथेंटिक सोर्स है वहाँ से आपको पता चल रहा है कि आरबीआई के रेगुलेशन में आने वाले कौन-कौन से वित्तीय संस्थान होते हैं। पहला यहाँ पे आप देखेंगे जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है, बैंकिंग का तो मैंने कहा कि आरबीआई उनको कंट्रोल करता है, उनके लिए गाइडलाइंस जारी करता है, बट यहाँ पे NBFC non banking financial companies भी होती हैं, इंस्टीट्यूशन। सबसे पहले यहाँ पे जो फर्स्ट वन है फ्लो चार्ट का टॉप मोस्ट, ये बोलता है नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, गैर वित्तीय, जो गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थान है वो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, इसके अंदर में कौन-कौन आता है? पहला all India financial institutions A I F I, A I F I. तो ए I F I के अंदर में चार ऐसे बड़े संस्थान आते हैं। कौन? नाबार्ड, आपने नाम सुना होगा नाबार्ड का, फिर सिडबी, एन एच बी और एग्जिम बैंक। तो इनको हम अगले स्लाइड के अंदर में डिस्कस करेंगे। सो, आपको क्या जानना है अभी कि जो आरबीआई के रेगुलेशन में नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थान, मैंने कहा गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थान, इसमें ऑल इंडिया अखिल भारतीय वित्तीय संस्थाएँ होती है। A I F I all India financial institutions यानी कि अखिल भारतीय वित्तीय संस्थाएँ। ऐसे चार वित्तीय संस्थाएँ आपको देखने को मिलेगी। उसके बाद नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज, ये जो स्काई ब्लू कलर के अंदर में आप देख रहे हैं नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज हैं, वर्तमान में इनकी संख्या 10,190 बताई जा रही है। तो अब वर्तमान में इसकी संख्या घटती बढ़ भी सकती है, घटने की जगह आप बढ़ भी सकती है एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो मेक श्योर कि आप इसको और ज़्यादा सर्च करने नहीं जाएँगे, ये आपके एग्जाम में काफ़ी कम चांसेस होते हैं कि पूछे जाएँ, बट यहाँ पे एग्जाम्पलर फॉर्म में आपके सामने रखा हुआ है कि इनकी संख्या ये है। ये तब के जब गवर्नमेंट, जब at the end of September 2018, सितंबर के अंतिम में 2018 के, 2018 के सितंबर माह में ये जो आरबीआई ने अपना एक डॉक्यूमेंट पब्लिश किया था उसकी पिक्चर है। सो, अभी 2020 कंटिन्यू हो रहा है, आप यहाँ पे से एक्चुअल डाटा चाहें तो देख सकते हैं फॉर your interest only. यहाँ पे जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज, अभी तक मैंने बोला नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, आप कंफ्यूज मत होइएगा। ये जो गुलाबी कलर में आप देख रहे हैं पहला वाला फ्लो चार्ट का पहला पार्ट, वो एनबीएफआई बोलता है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस यानी संस्थाएँ। और यहाँ पे ये वाला जो चार्ट का हिस्सा है वो बोलता है non banking financial companies. Non banking financial companies, company मतलब यहाँ पे बिजनेस के होने की बात को बताया जा रहा है। और जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है वो संस्था, एक ब्रॉड कैटेगरी, एक बड़े बक्से के अंदर छोटा बक्सा, यानी इंस्टीट्यूशंस यानी संस्थाएँ, और कंपनी यानी कंपनी, हिंदी और इंग्लिश में कंपनी कंपनी ही बोला जाता है। तो कंपनी जो है छोटा अंश है, हिस्सा है, इसीलिए नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज को प्लीज आप सेपरेट रखेंगे इंस्टीट्यूशन से। अब यहाँ पे देखेंगे कि जो non banking financial institution companies हैं, N B F C, N B F C different from N B F I. Non banking financial companies के अंदर में दो तरह के डिविजन्स होते हैं, एनबीएफसी और N B F C D, N, और दूसरा होता है N B F C N D. N B F C D कहने का मतलब क्या होता है, ये वाला पहला वाला डिपॉजिट्स ले सकते हैं, डी फॉर डिपॉजिट्स, और एनडी का मतलब होता है नॉन, नॉन डिपॉजिट्स। पहला वाला जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी होता है वो कंपनी डिपॉजिट्स ले सकता है, यानी कि क्या मैंने आपको शुरू में ही बोला था, बैंकिंग सेवाओं से थोड़ी अलग जो और सेवाएँ दे रही हैं, वित्तीय सेवाएँ, वो एनबीएफसीज होती हैं। यहाँ पे बैंकिंग सेक्टर में आप क्या देखते हैं, बैंक में जाएँगे तो आप अपने जो राशि होती है, जो धन होता है वो जमा करवा सकते हैं, that is called deposit. और यहाँ पे उसी पैसे को आप निकाल भी सकते हैं, विड्रॉ कर सकते हैं। तो जमा करना और निकालना। यहाँ पे बैंकिंग ऋण प्रदान भी करते हैं, यानी कि लोन प्रोवाइड करना। तो बैंकिंग का पहला काम क्या होता है? डिपॉजिट लेना और लोन प्रोवाइड करना। तो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज में दो हिस्से जो हमने जाने, वो बोलता है कि एनबीएफसी डी यानी कि वो डिपॉजिट ले सकते हैं, और दूसरा एन डी यानी नॉट डिपॉजिट्स, नॉन डिपॉजिट यानी कि वो डिपॉजिट नहीं लेंगे। आपको ये चीज़ और ज़्यादा क्लियर हो जाएगी। प्लीज़ मेक श्योर कि आप इस बात को याद रखें, एनबीएफसी डी और एनबीएफसी एनडी। मैं आगे जाकर आपको इसके बारे में और ज़्यादा एक्सप्लेन करूंगा इसमें, लेकिन फिर भी एक एग्जांपल आपको दे देता हूं कि जो एनबीएफसी एनडी है उसमें चिट फंड कंपनियां जैसी जो दूसरी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज आती हैं वो इसका पार्ट होंगी। चिट फंड यहाँ पे डिपॉजिट नहीं लेता, प्लीज़ यहाँ पे मैं आपको श्योर कर दूं कि वो डिपॉजिट्स नहीं लेता, इसीलिए उसको नॉन डिपॉजिट एनबीएफसी एनडी के कैटेगरी में रखा जाएगा। अब आता है यहाँ पे प्राइमरी डीलर्स। प्राइमरी डीलर्स के अंदर में आपको देखने को मिल रहा है एक बैंक प्राइमरी डीलर्स, ये जो पीडी आप देख रहे हैं वो बैंक प्राइमरी डीलर्स हैं, और दूसरा स्टैंड अलोन पीडीज यानी कि स्टैंड अलोन अलग। अब जरा इसको समझते हैं प्राइमरी डीलर्स क्या होता है। दोस्तों जो प्राइमरी डीलर्स होते हैं वो बेसिकली गवर्नमेंट के द्वारा जारी किए जाने वाले जो बॉन्ड्स होते हैं, जो सिक्योरिटी यानी कि प्रतिभूतियां होती हैं, उनको खरीदती हैं। अब प्रतिभूति कहने का मतलब क्या होता है? हमने पिछले वीडियोस के अंदर में बॉन्ड के बारे में काफ़ी कुछ चर्चा की थी और मैंने ये भी कहा था कि गवर्नमेंट कभी-कभी बीच में अपनी जो वित्तीय ज़रूरतों को पूरा करने के लिए लोगों से पैसे उधार लेती है, लेकिन वो लीगल फ्रेमवर्क के अंदर होता है, जिसको हम बोलते हैं कि सरकार बॉन्ड जारी करेगी और लोगों को ये बताएगी कि हमारी बॉन्ड में, सरकारी बॉन्ड में आप निवेश कीजिए और बदले में आपको अच्छे रिटर्न्स यानी कि कुछ मुनाफा होगा। तो यहाँ पे लोग क्या करेंगे, किसी गवर्नमेंट की जो प्रतिभूतियाँ होती है जिसको सिक्योरिटी बोला जाता है, गवर्नमेंट की तरफ जारी से जारी होने वाले कोई भी सरकारी दस्तावेज, वो जो कि पैसे आहरण के लिए गवर्नमेंट के द्वारा पैसे बोरो करने के लिए, लेने के लिए जारी की जाते हैं सरकार की तरफ से। तो सेंट्रल गवर्नमेंट भी और स्टेट गवर्नमेंट, ये दोनों ही यहाँ पे प्रतिभूतियां जारी कर सकते हैं। लेकिन बेसिकली हम क्या देखते हैं, यहाँ पे जो सिक्योरिटी जारी हो रही होती है, गवर्नमेंट बॉन्ड होते हैं, treasury bill, specially treasury bill, तो वो क्या होता है, कौन जारी करता है, केंद्र सरकार यहाँ पे करती है अपनी वित्तीय जरूरतों को पूरा करने के लिए। यहाँ पे ऐसे सभी प्रतिभूतियों को जो खरीदने वाले दूसरे ऐसे संस्थाएं होती हैं, वित्तीय संस्थाएं, वित्तीय संस्थाएं, तो उन्हें हम प्राइमरी डीलर्स, जो सीधे तौर पे गवर्नमेंट, सीधे तौर पे उनका काम ही यही होता है, वो गवर्नमेंट के क्या करेंगे, प्रतिभूतियों को खरीदने का काम करते हैं। इनको हम बोलते हैं प्राइमरी डीलर।
ठीक है, ये जो प्राइमरी, प्राइमरी का मतलब होता है प्राथमिक, प्राथमिक रूप से जो उनका काम ही होता है डील करना किसमें, गवर्नमेंट की सिक्योरिटी प्रतिभूतियों में। अब इनमें भी दो सेक्शन आपको देखने को मिल रहे हैं। फर्स्ट वन बैंक पीडी जो 14 दिखा रहा है और स्टैंड अलोन पीडी यानी जो 7 दिखा रहे हैं। यहाँ पे जो बैंक पीडी होते हैं यानी कि वो आ, किसी बैंक के अंदर में, जैसे एसबीआई बैंक है और एसबीआई बैंक के अंदर में ही एक कोई डिपार्टमेंट, कोई एक विभाग होगा जो कि गवर्नमेंट की ये जो सिक्योरिटी प्रतिभूतियां होती हैं उनको खरीदने का काम करती है। तो ये बैंक पीडी के नाम से जानते हैं, इंडिपेंडेंट काम नहीं कर रहे हैं। अब होता है स्टैंड अलोन पीडीज, यानी कि स्वतंत्र रूप से जो प्राइमरी डीलर होते हैं वो किसी बैंक का विभाग नहीं होंगे, किसी बैंक के अंडर ही अलग से काम करने वाला, सेपरेटली काम करने वाला एक संस्था हो सकती है, या तो वो एक स्वतंत्र संस्था हो सकती है। मैंने क्या कहा कि एक बैंक है, बैंक भी अपने डिपार्टमेंट के थ्रू, बैंक के किसी आप एक कमरे में चले जाएंगे तो वो विभाग हो गया, विभाग के थ्रू गवर्नमेंट यहाँ पे ये जो बैंक है वो प्राइमरी डीलर हो सकता है। और सेकंड, यहाँ पे किसी बैंक का भी, सेकंड ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पे जो बैंक है, बैंक अपनी एक अलग से शाखा खोल रही है जो कि प्राइमरी डीलर के नाम से जानी जाएगी। अगर मैं बहु, अगर कहूं तो एसबीआई पीडी अगर मैं कहता हूं, यानी कि एसबीआई की एक शाखा है जो, जो मुख्य रूप से काम ही करती है प्राइमरी डीलर का। और दूसरे कोई, कोई भी ऐसी वित्तीय संस्थाएं हो सकती है जो बैंकिंग का काम नहीं कर रही है, उसने गवर्नमेंट की सिक्योरिटी खरीदने का जिम्मा उठाया है, वो ये काम करना चाहती है। तो हमने प्राइमरी डीलर्स के बारे में ये जाना। अब देखते हैं कि जो स्टैंड अलोन पीडीज को मैंने कहा था वो कौन-कौन से हैं। आपके सामने मैं यहाँ पे एक चार्ट रख रहा हूं जिसमें आपको मैं बता रहा हूं ये जो सात स्टैंड अलोन पीडीज हैं वो कौन-कौन से हैं। भारत के अंदर में स्टैंड अलोन प्राइमरी डीलर्स जो हैं उनकी संख्या सात है। एक है आईसेक पीडी, मॉर्गन स्टेनली, ये नाम आप जरूर ध्यान में रखिएगा, आपको न्यूज़पेपर में ऐसा आते रहता है, तो आप अगर कभी मॉर्गन स्टेनली के बारे में सुने या टीवी या न्यूज़पेपर कहीं भी आता हो, सो मेक श्योर कि आपको ये पता हो कि स्टैंड अलोन ये पीडी है जो गवर्नमेंट की प्रतिभूतियां खरीदता है। खरीदने से क्या होगा, उनको फायदा होने वाला है। कल के दिन में जब गवर्नमेंट यहाँ पे आ, वो पैसा आपको वापस करेगी, आपके प्रिंसिपल अमाउंट यानी कि मूलधन ब्याज, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट, तो वो आपको प्रॉफिट देगा इंटरेस्ट के रूप में। तो यहाँ पे मॉर्गन स्टेनली, फिर गोल्डमैन शैक्स, फिर Nomura, PNB Gilts, SBI, DFHI, STC, STCI. मैंने जैसे कहा था कि किसी बैंक का हो सकता है, तो यहाँ पे एग्जांपल में एसबीआई का भी है, एसबीआई DFHI, ये एसबीआई की एक सेपरेट शाखा है जो प्राइमरी डीलर के रूप में काम करती है। सो हमने डिस्कस किया इस फ्लो चार्ट को, जिसमें आपने देखा कि जो वित्तीय संस्थान है, गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थान, वो किस रूप में बटे हुए हैं, AIFI, फिर NBFC, फिर PD यानी प्राइमरी डीलर्स।
अब यहाँ पे हम जो पिछले वीडियो के अंदर में मैंने कहा था कि नाबार्ड, सिडबी, एनएचबी और एग्जिम बैंक, ये जो चार, ये जो चार ए I F I's हैं, इनको भी डिस्कस करेंगे सेपरेटली। तो दोस्तों ये एग्जाम में पूछे जाते रहते हैं, इनके बारे में आपको जानना जरूरी है। तो एक क्विक लुक है इसका, आप इसको अपनी बुक्स में से और ज़्यादा डीप पढ़ सकते हैं। इसमें मैं इनके मेन फंक्शंस को आपके सामने रख रहा हूँ। जो नाबार्ड है, नाबार्ड का फुल फॉर्म होता है यहाँ पे national bank for agriculture and rural banking, यानी कि राष्ट्रीय एक बैंक है जो कि एग्रीकल्चर यानी कृषि और रूरल डेवलपमेंट यानी कि ग्रामीण विकास पे जोर देता है। इस क्षेत्र के, ग्रामीण क्षेत्र के विकास के लिए, एग्रीकल्चर के लिए एक बैंक बना है जो नाबार्ड कहलाता है। यहाँ पे, यहाँ पे आप क्या देखेंगे, जो नाबार्ड, और ये चीज आप याद रखिएगा, नाबार्ड जो है इंडिपेंडेंट काम करता है, आरबीआई की दिशा निर्देशों का पालन जरूर करेगा, लेकिन यहाँ पे आरबीआई जो है इसका मालिक नहीं है। जब नाबार्ड बना था उस समय पे ध्यान दीजिएगा, जब नाबार्ड की स्थापना हुई थी उस समय आरबीआई का सबसे बड़ा मेजर स्टेक इसमें था, यानी कि आरबीआई ने अपनी पूंजी लगा के नाबार्ड को जन्म दिया था, नाबार्ड को यहाँ पे अस्तित्व में लाया था। लेकिन एक समय के बाद यहाँ पे जो फाइनेंशियल सेक्टर के रिफॉर्म हुए थे तो उसके अंदर में वित्तीय जो क्षेत्र हैं उनके जो रिफॉर्म थे उसमें जो बदलाव किए गए थे उसमें हमने देखा था कि नाबार्ड को एक इंडिपेंडेंट बॉडी बनाई गई, आरबीआई के स्वामित्व से अलग करके इसे आज़ादी दी गई और यहाँ पे गवर्नमेंट के अंडर ये काम करेगी, लेकिन इंडिपेंडेंट फॉर्म में आरबीआई के अंडर काम नहीं करेगी। यहाँ पे इसके भी कुछ अ, अपने एक्ट्स होंगे जो नाबार्ड को शक्तियाँ प्रदान करते हैं। अब देखेंगे मेन फंक्शंस नाबार्ड के। यहाँ पे नाबार्ड और एनएचबी, ये जो पहला वाला सेक्शन है नाबार्ड का है और दूसरा वाला जो सेक्शन है वो एनएचबी का है, तो ये दोनों यहाँ पे आप जरूर ध्यान में रखेंगे। अब यहाँ पे जो नाबार्ड है, नाबार्ड का जो मेन फंक्शन होता है ग्रामीण क्षेत्र का विकास करना, डेवलपमेंटल फाइनेंस, यानी कि जो ग्रामीण क्षेत्र में एग्रीकल्चर के लिए और विकास कार्यों के लिए जो फाइनेंस करना होता है, वित्तीय ज़रूरतों को पूरा करने के लिए, उनके लिए काम करता है। फिर सुपरवाइजरी, यानी कि यहाँ पे ध्यान देता है कि वित्तीय क्षेत्र जो है उसके अंदर में किस तरह की गतिविधियाँ हो रही हैं, यहाँ जो नाबार्ड के क्षेत्र के अंदर आती हैं। उसके बाद रीफाइनेंसिंग, रीफाइनेंसिंग का <coughs> रीफाइनेंसिंग का मतलब होता है कि आपने किसी एग्जाम्पल फॉर्म में आपसे मैं आ, कह रहा हूं, रीफाइनेंसिंग का मतलब आपने किसी से लोन लिया। बेसिकली क्या होता है, जब कोई व्यक्ति लोन लेगा <clears throat> जब कोई व्यक्ति लोन लेगा तो यहां पे उसको कुछ इंटरेस्ट रेट्स होते हैं। यहां पे एक्स ने ए नाम की बैंक से लोन लिया, एक्स ने ए नाम की बैंक से लोन लिया और उनके जो इंटरेस्ट जो रेट्स थे वो क्या थे उस समय पे वाजिब लगे एक्स को। एक्स ने पांच परसेंट के इंटरेस्ट पे लोन लिया, ओके, लेकिन समय के साथ यहाँ पे जो ए नाम का बैंक है वो यहाँ पे अपने इंटरेस्ट को और बढ़ा देता है छह परसेंट। तो यहाँ पे क्या होगा, जो लोन इसने लिया है एक्स ने, वो ये सोचता है कि इंटरेस्ट इनका ज़्यादा हो गया है और मुझे क्या करना चाहिए कि किसी और जगह से शिफ्ट करना चाहिए। तो रीफाइनेंसिंग एक जो कंपनीज होती हैं ये सामने आती हैं और अट्रैक्टिव इंटरेस्ट रेट्स होती हैं। हो सकता है कि यहाँ पे छः परसेंट की जगह वो यहाँ पे फोर पॉइंट फाइव परसेंट या four point seven five percent का इंटरेस्ट रेट आकर्षक जो पैकेज होता है वो देते हैं। तो यहाँ पे जो एक्स के पास में सर्टिफिकेट्स थे कि उसने लोन लिए थे, अब ये अपना जो बर्डन था शिफ्ट कर देता है रिफाइनेंसिंग कंपनी के पास में, और ये जो पिछली बैंक है उसको इसका लोन रिपेमेंट कर देता है और अपना वाला लोन इन्हें देता है। यानी कि पिछला जो छह परसेंट इसे अब लगने वाला था फोर पॉइंट सेवन परसेंट के साथ में यहाँ पे एक्स को अब मिल रहा है। तो रीफाइनेंसिंग यहाँ पे एक टिपिकल टर्म है। तो अगर आपको कभी रीफाइनेंस सुनने को मिले तो आप यहाँ पे से जान सकते हैं। रीफाइनेंस मतलब जो आपका पिछला बर्डन था ज़्यादा इंटरेस्ट रेट के साथ में आपने किसी और के ऊपर में थोप दिया और उसकी सर्विस अब आप ले रहे हैं यहाँ पे। अब बात आती है सिडबी की, small industries development bank. Small industries कहने का मतलब क्या होगा, जो छोटे उद्योग होते हैं, ये जो छोटे उद्योग होते हैं उनके विकास के लिए एक बना है बैंक जिसको हम सिडबी के नाम से जानते हैं। इनका मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि जो छोटे मझौले इंडस्ट्रीज होते हैं, उद्योग होते हैं, इनका प्रमोशन करना, इनके विकास के लिए उनको जो वित्तीय सुविधाएं मुहैया कराना है वो काम करेगा SIDBI, small industries development bank. तो यहाँ पे जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं इनको भी लोन प्रोवाइड करने का काम और जो छोटे उद्योग होंगे उनको यहाँ पे फाइनेंशियल एड प्रोवाइड करने का काम सिडबी करती है। और जो एमएसएमई सेक्टर है, MSME micro small and medium enterprises, MSME, ये आप देख रहे हैं यहाँ पे एमएसएमई, ये है micro small and medium enterprises, यानी सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम, इसके नाम से इसे आप हिंदी और इंग्लिश में जानते हैं फुल फॉर्म। फिर आता है एनएचबी यानी नेशनल हाउसिंग बैंक। तो यहाँ पे जो हाउसिंग फाइनेंस था, यहाँ पे जो बड़ी वित्तीय संस्थाएं हैं, इनका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है एनएचबी का, जो वित्तीय संस्थाएं हैं स्पेशलाइज्ड, जो कि कोई एक अच्छी आप देखते हैं यहाँ पे कोई एग्जाम्पल के फॉर्म में एक बड़ी न्यूज़ एजेंसी है जिसको आप वाइडली टीवी में देखते होंगे, तो यहाँ पे वो स्पेशलाइज्ड है, उसके जो रिपोर्टर्स हैं अक्रॉस इंडिया और वर्ल्ड यहाँ फैले हुए हैं, तो स्पेशलाइज्ड उसने कर रखा है, उसको मालूम है उस सेक्टर के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा। तो यहाँ पे जो specialised housing finance finance institutions होते हैं, इनकी संख्या को बढ़ाना और इनको क्या करना, वो वित्तीय संसाधन संसाधन मुहैया कराना, जिससे कि क्या यहाँ पे नेशनल हाउसिंग जो है, भारत के अंदर में हाउसिंग जो है वो ऋण मुहैया कराया जा सके और ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे लोगों को घर उपलब्ध हो सके सस्ते दाम में, जो ऋण उपलब्ध कराए जाने के बाद में। तो ये मेन ऑब्जेक्टिव है एनएचबी का। और मैंने बताया कि जो एनएचबी है वो भी यहाँ पे कंप्लीटली जो गवर्नमेंट के आधिपत्य में, आरबीआई के आधिपत्य में नहीं है। तो कौन? नाबार्ड और एनएचबी, ये आरबीआई के रेगुलेशंस को, उसके दिशा निर्देशों को फॉलो करते हैं, लेकिन उसकी स्वामित्व वाली नहीं है। ये भी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। फिर यहाँ पे आता है एग्जिम बैंक। एग्जिम बैंक क्या है? Export import bank of India. EXIM में जो पहला ई एक्स है वो एक्सपोर्ट को दर्शाता है और दूसरा जो I am है वो किसको दर्शाता है? इंपोर्ट को, यानी कि आयात और निर्यात, आयात और निर्यात बैंक ऑफ इंडिया। यहाँ पे इसका क्या फंक्शन है? भारत के अंदर में जो भी आयात, भारत से जो भी निर्यात होगा, निर्यात को प्रमोट करने के लिए और आयात पे ध्यान देने के लिए। तो basically planning and promoting and developing exports and imports, ये इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव है। यहाँ पे क्या होगा, जो भी एक्सपोर्ट होना है, एक्सपोर्ट होने वाले मटेरियल का, ये क्या करेगा कि टेक्निकल असिस्टेंस प्रोवाइड करेगा, एडमिनिस्ट्रेटिव यानी प्रशासनिक असिस्टेंस प्रोवाइड करेगा। असिस्टेंस मतलब सहायता प्रोवाइड करता है कि आप अपने देश के सामान को दूसरे देशों में ले जाकर बेच रहे हैं और वहां जाने के बाद ये सामान खराब ना निकले, इसके लिए यहाँ पे उनकी जो तकनीकी सहायता है, ये बैंक, बैंक है। और बैंक यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, बैंक आपको मार्केट फैसिलिटी भी प्रोवाइड करवाते हैं। आप अगर लोन ले रहे हैं तो उस समय पे आपको टेक्निकल असिस्टेंस प्रोवाइड करवाने का काम भी यहाँ पे बैंक का होता है। जस्ट लाइक एक वो आपके लिए गाइड के रूप में काम करता है कि अगर आप ये लोन लेंगे इस बिजनेस के लिए तो आपको ये ये परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, तो आप इन सारी बातों को ध्यान में रखें तो आपको बेटर प्रॉफिट मिल सकता है। सो, उन्होंने जो लोन दिया है उनका एडवाइस वो क्यों दे रहे हैं, क्योंकि उनके जो लोन दिए हैं वो वापस आए। कई बार ये होता है कि उनका लोन डूब जाता है, उन्होंने लोन दिया, अगला वाला बिजनेस सक्सेसफुल नहीं रहता है और उनको भी प्रॉफिट नहीं होने की कंडीशन में उनका लोन रिपेमेंट नहीं होता है, तो टेक्निकल असिस्टेंस भी मिलता है। टेक्निकल, एडमिनिस्ट्रेटिव यानी प्रशासनिक, फिर मैनेजरियल यानी कि प्रबंधकीय सहायता प्रोवाइड करने का काम ये एग्जिम बैंक करता है for the promotion of management and expansion of export sector, ताकि हमारे देश का जो एक्सपोर्ट निर्यात क्षेत्र है वो बढ़ सके।
ये सारी डिटेलें हमने देखी पिछले चार ए I F I का, ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस का। अब देखते हैं कि वो कौन से इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो Financial Market में हमको देखने को मिलेंगे। पहला चीज, इंस्ट्रूमेंट कहने का मतलब वो कौन-कौन सी चीजें, औजार। यहाँ पे डिपॉजिट, यानी कि कोई बैंक होगा वो डिपॉजिट लेता है, आपने देखा, ठीक है, और मैंने कहा था बैंक क्या है, Financial Market का हिस्सा। फिर credit facility, point number two, ये जो क्रेडिट फैसिलिटी है यानी उधार देने का काम, ये भी बैंक करते हैं। फिर यहाँ पे फंड ट्रांसफर, आप एक जगह बैठे-बैठे दूसरे जगह पे अपना पैसा भेज देते हैं आज की डेट में इलेक्ट्रॉनिकली। आप यहाँ बैठे-बैठे अपने, आप रायपुर से बैठ के दिल्ली में फंड ट्रांसफर कर सकते हैं। This is what fund transfer, आप अपने देश से दूसरे देश में फंड ट्रांसफर कर सकते हैं। फिर इंश्योरेंस, आप देखते हैं बीमा, बीमा क्षेत्र आता है, और इन्वेस्टमेंट यानी निवेश, आप किसी कंपनी के, अ, शेयर्स के अंदर में जो पैसा लगाते हैं उसे कहा जाता है इन्वेस्टमेंट। तो यहाँ पे ये निवेश भी, और भी दूसरे माध्यम है निवेश के, सिर्फ यही एक नहीं है। तो निवेश अगर हो रहा है इस तरह का, ये भी Financial Market का एक इंस्ट्रूमेंट है, इसे हम ऐसे जान सकते हैं। अब देखते हैं जो Financial Market है उसका क्लासिफिकेशन, इसके अंदर में जो चीजें हैं, Financial Market का ब्रॉड कैटेगराइजेशन हमने देखा था कि इसमें बैंकिंग आता है, नॉन बैंकिंग आता है, लेकिन यहाँ पे जो क्लासिफिकेशन ऑफ Financial Market है इसके कहने का क्या मतलब है, यहाँ पे जो, अ, Financial Market है वो और भी दूसरी तरह से टूटा हुआ है। एक तो बैंकिंग नॉन बैंकिंग होती है, अच्छी बात है, वहां पे संस्थाओं के बारे में हमने चर्चा किया था, लेकिन यहाँ पे मेन काम क्या होता है Financial Market के अंदर में, काम क्या होता है, उनका क्लासिफिकेशन हम बात कर रहे हैं, उनके बंटवारे, उनका जो हम डिवीजन कर रहे हैं वो कुछ इस तरह से। पहला एक होता है मनी मार्केट यानी कि, अ, मुद्रा बाजार, और दूसरा होता है कैपिटल मार्केट यानी कि पूंजी बाजार। हमको यहाँ पे देखने का हो, अ, देखना क्या होगा कि जो मनी मार्केट है, जो मुद्रा बाजार है, उसे हम कैसे समझते हैं। अगर साल के 365 दिन, साल के 365 दिन यानी एक साल, एक साल में 365 दिन से कम के समय में होने वाले ऐसे सभी वित्तीय लेन देन, ऐसे सभी वित्तीय लेन देन मनी मार्केट के अंदर में आते हैं, मुद्रा बाजार के अंदर आते हैं। और वहीं पे लॉन्ग टर्म, अ, जो, अ, पीरियड होता है, लॉ-, लंबे समय के लिए जो अवधि में वित्तीय लेन देन होते हैं, उनको हम लोग क्या जानते हैं, 365 दिन के ऊपर में, मोर देन 1 ईयर, 365 दिन के ऊपर में जो होगा वित्तीय लेन देन, इनको हम कहते हैं कैपिटल मार्केट, यानी पूंजी की आवश्यकताओं के लिए होने वाले जो भी यहाँ पे लेन देन होंगे वो बड़े लंबे समय के लिए 365 दिन के ऊपर वो कैपिटल मार्केट पूंजी बाजार के अंदर आते हैं। अब मनी मार्केट जब हम कहते हैं तो ये दो हिस्सों में बटा हुआ है, अनऑर्गेनाइज्ड मनी मार्केट और organised money market. Unorganised money market का मतलब होता है असंगठित मुद्रा बाजार, और ऑर्गेनाइज्ड मनी मार्केट का मतलब होता है संगठित। ये जो सेकंड वाला है ऑर्गेनाइज्ड, ये है संगठित, असंगठित और संगठित। चलिए डिस्कस करते हैं इसे। बट यहाँ पे कैपिटल मार्केट भी है जिसका क्लासिफिकेशन है, ये होता है बैंकिंग, नॉन बैंकिंग इंडस्ट्री, पूंजी बाजार में आपको बैंक लोन देता है बड़े लंबे समय के लिए, सात साल आठ साल, सो ऑन। इंश्योरेंस इंडस्ट्री यानी बीमा क्षेत्र और सिक्योरिटी मार्केट। बेसिकली हमारा जो फाइनेंस मार्केट है उसमें ये बड़े बड़े कैटेगराइजेशन हैं और ये वाले जो सेक्शंस हैं आपको अगली वीडियोस के अंदर में जरूर देखने को मिलेंगे। सो, यहाँ पे मुद्रा बाजार का हम यहाँ पे क्या करते हैं क्लासिफिकेशन। यहाँ आप देखिए ऑर्गेनाइज्ड मनी मार्केट यानी असंगठित मुद्रा बाजार, इसमें कौन कौन होता है। असंगठित कह रहा हूं, यहाँ पे इसे चलाने वाला कोई नहीं है, आप भी हो सकते हैं इसका एक हिस्सा। आपने अपने दोस्त को पैसा दिया तो आप कोई अधिकृत संस्था नहीं है, आप चाहे सौ दें, दो सौ दें, दो हजार, दो लाख रुपए दें, तो आप यहाँ पे फ्रॉड भी कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि कोई नियम कायदे आप फॉलो नहीं कर रहे हैं, सामने वाले ने पैसा मांगा, आपको जब लगा शाम सुबह किसी भी समय आपने पैसे दे दिए। तो यहाँ पे एक मनी लेंडर होता है जिसको हम पिछले समय में साहूकार के नाम से जानते थे। इंडिजीनियस बैंकर यानी क्षेत्रीय स्तर पे कोई एक बैंकिंग सेवा देने वाला कि वो अपने पास पैसे भी रख लेता है, आपको उधार भी देता है, ऐसे कोई स्थानीय बैंकर हो सकता है। Unregulated non banking financial intermediaries, अनियमित गैर बैंकिंग वित्तीय बिचौलिए, यानी कि इनका भी कोई माई बाप नहीं होता है, कोई नियम इनके लिए नियम कायदे नहीं बने होते हैं और आपको बैंकिंग सेवा से थोड़ा अलग, क्या बैंकिंग आप बड़ा कॉन्सेप्ट देखते हैं जहाँ पे आपको एटीएम फैसिलिटी होती है, डिपॉजिट्स कर सकते हैं, आपको लोन प्रोवाइड होगा, आपको फंड ट्रांसफ़र होता है, आपको इंश्योरेंस की भी फैसिलिटी आज की डेट में बैंकिंग सेक्टर के अंदर में देखने को मिलती है, पेंशन की मिल जाती है, जैसे अटल पेंशन योजना भी जनधन बैंक खाते खोलने के साथ साथ में जोड़ के चिपका के दे दिए जाते थे। ये काफ़ी हाईलाइटेड हुआ था न्यूज़ में जब एक राष्ट्रीय स्तर के विख्यात प्रेस रिपोर्टर ने इसे ज़्यादा अपने न्यूज़ चैनल में काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट किया था। तो ये जो बैंकिंग सेवा है इससे अलग गैर बैंकिंग सेवाएं भी होती हैं। तो ये वाली फैसिलिटी प्रोवाइड करने के लिए कोई अनियमित, जिसके नियमित कानून नहीं है, उसके लिए नियम नहीं है, वो यहाँ पे बिचौलिए हो सकते हैं। अब इसके अंदर में कौन-कौन सारी कौन-कौन आ सकता है? फाइनेंशियल कंपनीज, ठीक है, जो बैंकिंग नहीं है वो फाइनेंशियल वित्तीय कंपनी, फिर चिट फंड और फिर निधि कंपनी। ये भी बैंकिंग सेक्टर जब हम डिस्कस करेंगे तो उसके अंदर में चिट फंड और निधि को कम, निधि कंपनी को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। बट बिफोर, लेकिन फिर भी मैं एक बार आपके सामने यहाँ पे चिट फंड को एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन रख देता हूँ। देखिए चिट फंड क्या होता है, इन दिनों काफ़ी न्यूज़ में था पिछले साल, शारदा चिट फंड के बाद में, पिछले पिछले सालों में शारदा चिट फंड काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा है। तो चिट फंड कहते का मतलब क्या होगा, कुछ लोग होंगे, ये बैंकिंग नहीं हो रही है, एनबीएफसी मैंने कहा था आपसे, वो पिछली वाली चार्ट में जो आरबीआई का गुलाबी गुलाबी सा मैंने आपके सामने चार्ट रखा था, उसमें मैंने बोला था कि एनबीएफसी उसके दो हिस्से, एक डी और एनडी, नॉन डिपॉजिट। तो ये नॉन डिपॉजिट वाला जो सेक्शन है ना, ये डिपॉजिट नहीं लेते, चिट फंड जो होते हैं डिपॉजिट नहीं लेते। यहाँ पे क्या होगा, चिट फंड में कुछ लोग आएँगे, 20 लोग 25 लोग आके जमा हो जाएँगे और ये लोग कहेंगे कि हमें अपना पैसा एक व्यक्ति के पास में यहाँ पे जमा करना है। यहाँ पे डिपॉजिट नहीं हो रहा है, पहली चीज। ये एक कुछ सीमित समय के लिए आप अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं प्रॉफिट कमाने की दृष्टि से। तो यहाँ पे 20 लोग इकट्ठा होते हैं और एक व्यक्ति को यहाँ पे अपॉइंट करते हैं, ये इक्कीसवां बंदा है, इक्कीसवां पर्सन, ठीक है। 20 आदमी जो पैसा जमा करेंगे, 21 आदमी जो इनका प्रबंधन देखेगा, पैसा आ रहा है और जा रहा है, देने का, बांटने बांटने का काम। इसको देंगे कितना, 1-2% कुछ तुम्हारी सैलरी, तुम्हारा कमीशन, जितना हम लोग पैसा डालते जाएँगे उसका ये मानते हैं, ठीक है। 20 लोगों ने यहाँ पे क्या किया है, एक एक हजार रुपए जमा किए हर महीने। इन्होंने बोला कि हम 3 महीने तक यहाँ पे क्या करेंगे, पैसा जमा करेंगे, 3 महीने, ठीक है। 3 महीने के लिए यहाँ पे इन्होंने बोला कि हम पैसा जमा करते हैं और ये 3 महीने में हर महीने एक एक हजार जमा करेंगे। <clears throat> यहाँ पे एक एक हजार रुपए जो जमा हो रहा है ना, वो बाद में जो टोटल फंड के रूप में कलेक्ट होता है। 20 लोग यदि एक हजार रुपए दे रहे हैं तो टोटल यहाँ पे आपको कितना आ गया, एक आदमी से 1000, तो टोटल यहाँ पे 20,000 आपके सामने निकल के आता है। Is that clear? Twenty into one thousand, twenty thousand, यहाँ पे 20,000 आपके सामने आ गया एक महीने में, और ऐसा ही आगे चलता जाता है। अब यहाँ पे क्या होगा कि किसी को वित्तीय जरूरत होगी इन 20 लोगों में से, 1 2 3 4 5 6 से 20, तो सातवें नंबर का जो पर्सन है इसको जरूरत होती है पैसा लेने की, तो ये पैसा उसी 20,000 में से लेता है पहले ही महीने में, पहला दूसरा तीसरा, 3 महीने हैं और दूसरे महीने में यहाँ पे पैसा वो ले लेता है उसकी ज़रूरत को पूरा करने के लिए। तो ये चिट फंड है, अपनी पैसा को, अपना पैसा कलेक्ट करते हैं ताकि बाद में होने वाला प्रॉफिट यहाँ से निकल सके। इसको हम बैंकिंग सेक्टर के अंदर में और ज़्यादा ब्रीफली डिस्कस करेंगे, बट एक चिट फंड में क्या होता है, पैसा लोग जमा करते हैं और पैसा निकालते हैं अपनी ज़रूरतों के हिसाब से। ये चिट फंड का पार्ट हो गया। और निधि कंपनी जो होती है, इसको भी इन शॉर्ट में ही डिस्कस कर रहा हूँ यहाँ पे। तो निधि कंपनी के अंदर में क्या होगा, निधि कंपनी में कुछ इंडिविजुअल ही होंगे, कोई बिजनेस फर्म नहीं होंगे, ध्यान दीजिएगा। निधि कंपनी में कोई भी बड़े जो उद्योग जगत के लोग नहीं होंगे, यहाँ पे सिर्फ एक व्यक्ति हो सकता है, वो कोई भी होगा, लेकिन कोई कंपनी वगैरह या ग्रुप यहाँ पे रजिस्टर नहीं होगा। निधि कंपनी में एक व्यक्ति जाएगा, दो व्यक्ति, तीन व्यक्ति, चार व्यक्ति, एक एक करके जाएँगे और ये इसके सदस्य होंगे। यहाँ पे निधि कंपनी जो होती है डिपॉजिट ले सकती है, पैसा जमा करवा सकती है और लोन दे सकती है। तो वही जो इसके सदस्य हैं इन्हीं का पैसा जमा होता है और यही बाद में लोन भी देती है।
ये इंटरेस्ट रेट यहाँ पे प्रिवेलिंग होते हैं। चिट फंड और निधि company is quite similar, but यहाँ पे निधि कंपनी के क्या होते हैं, नियम कायदे होते हैं, और चिट फंड के लिए भी सेंट्रल लेवल पे और state level, basically chit fund को यहाँ पे जो राज्य सरकारें होती हैं वो यहाँ पे नियमन उसका करती हैं, और केंद्र में जो एक अधिनियम के द्वारा यहाँ पे चिट फंड को कंट्रोल करने के लिए भी एक्ट लाया गया था, अधिनियम लाया गया था। ये सो हमने अभी डिस्कस किया असंगठित मुद्रा बाजार को, अब हम डिस्कस करेंगे संगठित मुद्रा बाजार को। यहाँ पे जो संगठित मुद्रा बाजार है उसके प्रारूप में सबसे पहले आप देखेंगे ट्रेजरी बिल, फिर certificate of deposit, commercial paper, commercial bill, call money market, money market mutual fund, repo rate, reverse repo rate और कैश मैनेजमेंट बिल। देखिए यहाँ पे हम साइड बाय साइड डिस्कस कर रहे हैं वो सारी चीज़ें जो संगठित मुद्रा बाजार के अंतर्गत आएंगी। यहाँ पे क्या होगा कि जो ट्रेजरी बिल है, सबसे पहला वाला ट्रेजरी बिल में हम देखेंगे, यहाँ हमने पहले भी बात की थी कि सरकार की तरफ से जारी होने वाले उसकी प्रतिभूतियां, जब सरकार को ज़रूरत होती है कुछ सर्टेन पीरियड के लिए कुछ अमाउंट, कोई पैसों की ज़रूरत महसूस होती है, तो उस समय पे कुछ समय के लिए इक्यानवे दिन की मैच्योरिटी पीरियड वाले की इक्यानवे दिन का उसकी सीमा अवधि होगी, गवर्नमेंट उसके बाद पैसा लौटाएगी। तो इक्यानवे दिन की जो ट्रेजरी बिल है वर्तमान में, पहले से तो चल रही है, वर्तमान में भी है एक सौ बयासी और तीन सौ चौंसठ दिन की भी यहाँ पे आपको ट्रेजरी बिल देखने को मिलेगी जो गवर्नमेंट यहाँ पे जारी करती है। सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट ही ट्रेजरी बिल जारी करती है। फिर certificate of deposits, certificate of deposits क्या होते हैं? यहाँ पे एक किसी भी जमा करने वाले को, जो डिपॉजिट करने वाला व्यक्ति है, वो आएगा और अपने कुछ सीमित समय के लिए, कुछ सीमित समय के लिए यहाँ पे अपने पैसे को जमा करवाएगा किसी एक बैंक के पास में, और बदले में वो अपने उस पैसे की सेफ्टी भी उसे मिल जा रही है और एक समय के लिए उसको आकर्षक रिटर्न मिल जाते हैं। जैसे कि मान के चलिए यहाँ पे डिपॉजिट आप करना चाहते हैं किसी भी बैंक के पास, ये एफडी नहीं है, फिक्स्ड डिपॉजिट नहीं है, ये डिपॉजिट जो होगा एक सर्टेन पीरियड, सिर्फ एक साल के अंदर फिक्स्ड डिपॉजिट आपको एक लंबे समय के लिए भी मिलता है देखने को। लेकिन ये जो डिपॉजिट है वो एक साल से कम, एक साल से कम समय के लिए यहाँ पे, जैसे तीन महीने, छः महीने, नौ महीने के लिए यहाँ पे आप जमा कर सकते हैं। किसके पास? किसी बैंक के पास में, और बदले में आपको वो पाँच या छः परसेंट का कोई आकर्षक रिटर्न देने वाला है, मतलब कि इंटरेस्ट, मूलधन ब्याज, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। तो ये होता है जब आप पैसा जमा करेंगे तो वो आपको एक सर्टिफिकेट, यानी कि एक एविडेंस के रूप में, एक सबूत के रूप में एक सर्टिफिकेट प्रोवाइड करता है, जिसको हम सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स कहते हैं। फिर आता है कमर्शियल पेपर और कमर्शियल बिल।
देखिए it is quite similar, commercial bill और कमर्शियल पेपर लगभग एक जैसा है, लेकिन कमर्शियल पेपर जो होता है वो बड़े किसी कॉर्पोरेट हाउस, उद्योग घरानों के द्वारा जारी किए जाते हैं। उद्योग घराना कहने का मतलब एक कोई बड़ा उद्योग, कोई बिजनेस कंपनी है, वो आपको कमर्शियल पेपर जारी करता है। तो यहाँ पे जो कमर्शियल पेपर है बेसिकली उसमें क्या ज़रूरत होती है, एक समय के लिए, एक निश्चित समय के लिए, एक साल का समय लेकिन है ना, एक साल से कम का समय जो होगा उसमें यहाँ पे कोई एक व्यक्ति जो है, एक, एक व्यक्ति है वो अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाह रहा है और अगला जो है पैसा मंगाना चाह रहा है। तो यहाँ पे क्या होगा, एक जो कंपनी है एक साल के लिए उसको, एक साल से कम समय, नौ, नौ महीने दस महीने ले लेते हैं, तो यहाँ पे दस महीने के लिए उसको एक करोड़ रुपए की ज़रूरत है अर्जेंट। तो यहाँ पे क्या करेगा, कमर्शियल बिल जारी करेगा और कोई व्यक्ति अगर इच्छुक होगा उसमें इन्वेस्ट करने के लिए, अगर उसको पैसे इंटर आकर्षक मिल रहे हैं तो वो यहाँ पे क्या करेगा, उस कमर्शियल पेपर के अंदर में, ये जो है ना कमर्शियल पेपर, वाणिज्यिक पत्र, उसमें निवेश करेगा। एक करोड़ रुपए इसने बड़े किसी बिजनेस हाउस को दे दिए और बदले में क्या होगा कि उसको उस दस महीने के बाद में वो पैसा उसके प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट के साथ में वापस होगा। अब देखिए एक चीज़ मैं बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। कमर्शियल पेपर हमेशा जो जारी हो रहा होता है, यहाँ पे मैंने बोला बिजनेस हाउस, लेकिन कमर्शियल बिल जो होता है यहाँ पे कौन इसको जारी करेगा, ए I F I. हमने आरबीआई के गुलाबी वाले पेज में अभी देखा था, है ना, A I F I all India financial institution, Akhil भारतीय वित्तीय संस्थाएं। तो ये जिसमें नाबार्ड, सिडबी, एग्जिम बैंक और एनएचबी आते हैं, वो जारी कर सकते हैं। फिर non banking financial company, companies, N, N B F C, D N B F C, N D, ये वाले एन बी एफ सी है ना, ये जारी कर सकते हैं। और कौन जारी कर सकता है यहाँ पे, कोई एक जो शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक होगा, कमर्शियल बैंक जो वाणिज्यिक बैंक होता है जैसे एसबीआई, ये शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक, ये हो सकता है। मर्चेंट बैंक, कोऑपरेटिव बैंक, सहकारी बैंक और म्यूचुअल फंड, ये लोग भी जो कमर्शियल बिल, कमर्शियल बिल है वो जारी कर सकते हैं। लेकिन कमर्शियल बिल यहाँ, कमर्शियल पेपर जो होगा, वाणिज्यिक पत्र जो होगा, वो कौन जारी करेगा, एक कॉर्पोरेट हाउस, अपनी एक समय, एक साल से कम के समय के लिए ज़रूरतों को पूरा करने के लिए। जो कमर्शियल पेपर होता है वो जब जारी होता है तो उसे एट पार, एट पार की वैल्यू से कम में जारी किया जाता है। डिस्काउंट पे जारी होगा लेकिन पार वैल्यू पे वो वापस होता है। एग्जाम्पल, आपने एक करोड़ रुपए अपने जेब में रखे हुए हैं और आप उसको निवेश करना चाहते हैं, सामने वाले को ज़रूरत है एक करोड़ रुपए की, अब वो आपसे कहता है एक करोड़ रुपए चाहिए, आप थोड़ी आनाकानी करते हैं, तो ऐसी कंडीशन में वो क्या होगा, वो बोलेगा कि मैं आपको डिस्काउंट देता हूँ, चलिए ठीक है, आप मुझे एक करोड़ की जगह पंचानवे लाख रुपए दीजिए और बदले में आपको मैं एक करोड़ रुपए वापस करूंगा। So he got attracted towards the attractive scheme given by the person who wanted to have one crore rupees for nine months. एक साल से कम समय यानी नौ महीने के लिए उसको चाहिए नौ करोड़, एक करोड़ रुपए। तो उसने क्या बोला, ना पंचानवे लाख रुपए दीजिए, एक करोड़ रुपए दूँगा। तो आपने क्या किया, पार वैल्यू क्या है, पार मतलब जिस पे बात होनी है वो एक करोड़ की है, लेकिन डिस्काउंट मिला आपको कितना, पंचानवे लाख रुपए देने, बदले में कितने रुपए आने की बात हुई, एक करोड़ रुपए। जब आप खरीदेंगे उनके कमर्शियल पेपर को तो पंचानवे लाख में, लेकिन जब आप उसे वापस आपको मिलेगा, रिटर्न आएगा आपको, तो एक करोड़ रुपए के साथ वो आएगा आपको, ठीक है। ये हो गया कमर्शियल बिल और कमर्शियल पेपर। फिर कॉल मनी मार्केट आता है। देखिए किसी भी बैंक को यहाँ पे अचानक पैसों की ज़रूरत हो सकती है, लाइकवाइज कि पाँच करोड़ की आपको ज़रूरत हो गई और आपको तुरंत पैसा चाहिए, आप क्या करेंगे, तो आप किसी भी बैंक के पास जाएँगे जिसके पास पैसा होगा, तो वो आरबीआई हो सकता है जो पैसा देगा, शेड्यूल कमर्शियल बैंक हो सकता है जो पैसा देगा, आरआरबी रीजनल रूरल बैंक हो सकता है जो आपको पैसा देगा, या फिर पैसा आरआरबी रीजनल रूरल बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, आरआरबी यानी क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, ये पैसा आपसे ले सकता है। ऐसी कंडीशन में इनको अगली बैंक जो पैसा प्रोवाइड करती है, कम से कम ये जो सीमित समय है ना, वो call money market urgent requirement, एक दिन ओवरनाइट फैसिलिटी बोलते हैं, ओवरनाइट रातों रात वाली, ये कितना दिन का समय होता है, एक दिन, एक दिन के लिए आपको पैसों की ज़रूरत है, तो आप कॉल करते हैं कि पैसा लाइए, ये कॉल मनी मार्केट है। ये मनी मार्केट म्यूचुअल फंड, देखिए म्यूचुअल फंड का मतलब क्या होता है, वो भी उसमें बोला है कि मनी मार्केट यानी कि मुद्रा बाजार के अंदर में आपको चाहिए म्यूचुअल फंड। आपके पास पैसे बहुत थोड़े से हैं लेकिन आपको लगाने हैं, म्यूचुअल फंड का कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ छोटा सा, डिस्कस करेंगे आगे जाने के बाद में अगली जो वीडियो होगी उसमें। तो यहाँ पे म्यूचुअल फंड का सीधा सा कॉन्सेप्ट क्या होता है, आपके पास पैसे कम है लेकिन आप उसको निवेश करना चाहते हैं ताकि आपकी थोड़ी जेब में और इनकम आए। यहाँ पे आप 2000 अपनी जेब में रखते हैं लेकिन आपके सामने निवेश करने के ऑप्शन बड़े-बड़े हैं। आपको चाहिए कितना, कम से कम 3000 रुपये। आपके पास आपकी जेब में करीबन 2000 रुपये हैं और 1000 एक्स्ट्रा चाहिए। आप कैसे निवेश करेंगे, आपके पास निवेश के रास्ते बंद हो गए। तो यहाँ पे एक कंपनी होती है, ठीक है, कुछ ये कंपनी क्या काम करती है, आपसे कहती है कि आप अपना पैसा मुझे दीजिए, मैं आपको बदले में किसी कंपनी में निवेश करके पैसा दूँगी। तो यहाँ पे म्यूचुअल मतलब मिला जुला, ढेर सारे लोग यहाँ पे आपस में म्यूचुअली एग्री हो रहे हैं कि हम अपना पैसा आपको देंगे। एक कंपनी यहाँ पे 100 लोगों से पैसा मंगाती है और इनके पैसों को उठा के ऐसे लोग जो पैसा कम है उनकी जेब में और निवेश करना चाहते हैं शेयर मार्केट में, ताकि इंटरेस्ट और थोड़ा पैसा हो, इनकम हो। यहाँ पे ये लोग म्यूचुअल फंड में पैसा डालते हैं। फंड मतलब कोष, किसी एक कंपनी के द्वारा यहाँ पे म्यूचुअल फंड बनाया गया और उसमें आप सभी ने पैसा डाला। पैसा डालने के बाद वो किसी दूसरी आ, किसी भी यहाँ पे जो उसको अच्छा लगता है शेयर, उस पर वो निवेश कर देता है और आने वाला जो प्रॉफिट होता है वो सबके बीच में बांट देता है। उतने के हिसाब से कि आप सबसे पचास पाँच सौ पाँच सौ मंगाने के बाद में आपको उसी के रेशियो में, उसी के अनुपात में यहाँ पे बांट दिया पैसा, वो, वो म्यूचुअल फंड होता है। तो आपकी कम इनकम के साथ में आपने थोड़ा ज़्यादा इंटरेस्ट रिटर्न यानी थोड़ा सा ज़्यादा पैसा कमा लिया। तो ये मनी मार्केट म्यूचुअल फंड का कॉन्सेप्ट है। रेपो और रिवर्स रेपो, देखिए ये जो रिवर्स रेपो है और रेपो रेट है, इसमें क्या होता है? रेपो रेट में बेसिकली क्या होगा कि आरबीआई, ये आरबीआई से जुड़ा हुआ है। आरबीआई जब अपने से नीचे की बैंकों को, यहाँ पे छोटी-छोटी बैंक है, इन लोगों को क्या कहता है, लोन प्रोवाइड करता है एक तरह से, तो उस समय पे वो इंटरेस्ट चार्ज करता है और काफ़ी हाई फाई चार्ज करेगा, ठीक है। हम आगे जाके देखेंगे बैंकिंग सेक्टर में इसे और डीपली। तो यहाँ पे वो जो चार्ज करेगा इंटरेस्ट रेट, उसको बोलते हैं रेपो रेट। और जब आरबीआई यहाँ पे दूसरी बैंकों से पैसा माँगता है, अब आप सोचेंगे कि उसे पैसे की क्या कमी हो गई, वो भी डिस्कस होगी बात। तो रिवर्स रेपो रेट में आरबीआई लोन लेता है छोटी बैंकों से, उस समय पे आरबीआई जो उन्हें इंटरेस्ट देता है, यानी कि अगले बैंक लोन देने वाले छोटे बैंक आरबीआई को वो इंटरेस्ट चार्ज करते हैं, ये होता है रिवर्स रेपो। लेकिन यहाँ पे बैंक तो बैंक होते हैं और वो भी किसके अंडर, आरबीआई के अंडर हैं, तो आरबीआई को आँख नहीं दिखाएँगे, वो कम इंटरेस्ट रेट चार्ज करते हैं। ये तय करता कौन है रेपो और रिवर्स रेपो, आरबीआई चार्ज करता है। उसी की सल्तनत, जिसकी लाठी उसकी भैंस, ये रिवर्स और रिवर्स रेपो और रिवर्स रेपो है। यहाँ पे फिर आता है कैश मैनेजमेंट बिल। आखिरी चीज नगद प्रबंधन बिल, कैश मैनेजमेंट बिल जिसको बोला जाता है, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. ये सारे में सब इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये भी है, इसमें ये बता दूँ कैश मैनेजमेंट बिल ध्यान में रखिएगा कि ये सरकार की तरफ से फिर से, जैसे मैंने बोला था कि ट्रेजरी बिल है, वैसे यहाँ पे कैश मैनेजमेंट बिल है, ये जारी करता है केंद्र सरकार। तो ये कैश मैनेजमेंट बिल जब सरकार को लगता है कि उसकी ज़रूरत यहाँ पे उसकी पॉकेट में पैसे कम हो गए हैं, उस कंडीशन में फिर से वो एक आ, ऐसा ही फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट, कोई डॉक्यूमेंट जारी कर देता है। ये डॉक्यूमेंट क्या बोलता है कि मेरा नाम कैश मैनेजमेंट बिल है। अब यहाँ पे गवर्नमेंट क्या करेगी, कम से कम चौदह दिन का एक समय होता है, जो पहले ट्रेजरी बिल में हमने चौदह दिन हटा दिए थे ना, अब वहाँ पे ये आ रहा है चौदह दिन का कैश मैनेजमेंट बिल। तो ये कैश मैनेजमेंट बिल कम से कम गवर्नमेंट की चौदह दिन की जो पैसों की रिक्वायरमेंट है वो यहाँ पे पूरी करता है। तो हमने देखा कि संगठित मुद्रा बाजार के अंदर में कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आती हैं, और ये बेसिकली आपको क्वेश्चन पूछ सकता है, मेक श्योर कि आपको इनके बारे में पता हो, प्रीलिम्स में तो ज़रूर आ सकते हैं। फिर आता है कैपिटल मार्केट यानी पूंजी बाजार। यहां हम देखेंगे कि जो कैपिटल मार्केट है उसमें कौन, एक साल से ऊपर का समय कैपिटल मार्केट कहलाता है, तो इसमें कौन-कौन आएगा, एक बैंकिंग जो भी संस्थाएँ हैं, आपको होम लोन चाहिए, दो साल के लिए होम लोन मिल गया तो एक साल के ऊपर ही हुआ दो साल ना, तो यहाँ पे बैंकिंग सेक्टर किस में आ गया, जो लंबे समय के लिए लोन दे रहा है वो कैपिटल मार्केट में आ गया। सिक्योरिटी मार्केट सेगमेंट यानी कि किसी आप बड़े पूंजीगत, ये फाइनेंशियल मार्केट के फाइनेंशियल मार्केट के मनी मार्केट में भी आएँगे, है ना।
जो वित्तीय बाजार का हम देख रहे थे मुद्रा बाजार, उसमें बैंकिंग सेक्टर भी है, लेकिन यहाँ पे जब एक साल से ऊपर की बात होगी तो यहाँ पे पूंजी बाजार के रूप में उभर के आता है बैंकिंग और सिक्योरिटी मार्केट। किसी कंपनी की जो फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट्स हैं तो वो एक साल के लिए आपसे पैसा, एक साल से ऊपर के लिए पैसा मांग रही है, उस समय क्या होता है, सिक्योरिटी मार्केट का ये वाला हिस्सा कैपिटल मार्केट यानी पूंजी बाजार में आ जाता है। इंश्योरेंस सेक्टर आप देखते हैं और उसके साथ साथ में अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, ये कैपिटल मार्केट के हिस्से होते हैं। अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में कौन कौन, ए I F I जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया था, उसके अंदर में कौन आएगा, NABARD, N H B, Exim bank, SIDBI. उसके बाद आते हैं स्टेट लेवल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन यानी कि राज्य स्तर पे कुछ इसी तरह के, जैसे अंतर्राष्ट्रीय अखिल भारतीय ए I F I यानी अखिल भारतीय वित्तीय संस्थान है, उसी तरह से यहाँ पे राज्य स्तरीय वित्तीय संस्थान भी होंगे। उसके बाद में इन्वेस्टमेंट इंस्टीट्यूशंस कौन कौन से हैं, ये होंगे L I C, G I C, U T I. आप अपने पैसे का इस्तेमाल करते हैं लाइफ को सिक्योर करने के लिए, तो आप इंश्योरेंस करवा रहे हैं। आप क्या करवा रहे हैं, अपनी गाड़ी का इंश्योरेंस करवा रहे हैं ताकि वो इन्वेस्ट हो, कल के दिन में अगर आ, कोई क्षति होती है तो एक बेहतर अमाउंट आपको मिले। आपने इंश्योरेंस करवाया और आपने दो हज़ार रुपये के हिसाब से इंश्योरेंस करवाया है मंथली, और आपको साल भर के अंदर में बारह इंटू टू थाउजेंड, चौबीस हज़ार रुपये आप इंश्योरेंस करवा रहे हैं, और आपकी कोई यहाँ पे कार की हानि हो जाती है, ऐसी कंडीशन में कार की, बाइक की, जो भी जो भी आप कुछ भी इंश्योरेंस करवा रहे हैं, उस कंडीशन में यहाँ पे आपको अट्रैक्टिव जो पैकेज है वो मिलता है, जितने का आपका इंश्योरेंस एक भारी भरकम वो पेड ऑफ होता है, आपकी जेब से नहीं जाता है, तो वो इन्वेस्टमेंट है। तो ये इन्वेस्टमेंट इंस्टीट्यूशंस यानी कि निवेशक, निवेश संस्थान, इन्वेस्टमेंट इंस्टीट्यूशन यानी निवेश संस्थान, ये L I C, G I C और यू टी I हो सकते हैं यहाँ पे। और स्पेशलाइज्ड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, देखिए इसके अंदर में तीन है, I F C I venture capital fund और I C I C I venture capital fund. Venture capital fund कहने का मतलब क्या हो रहा है यहाँ पे, जो I F C I है, I F C I जो है वो आ, आप ऐसे कुछ लोग जो भारत, इसका जो उदय हुआ था I F C I का जो आ, बनने का, बनने की उसकी जो कहानी है वो ये कहती है कि मेन ऑब्जेक्टिव इसके साथ जुड़ा है, ऐसे भारत के अंदर में सभी जो उद्योग हैं जो छोटे हैं वर्तमान में, जो स्टार्टअप हैं जिनको आप कहते हैं अभी अभी शुरू हुए हैं और उनको वित्तीय ज़रूरत है, पैसों की ज़रूरत है, उनकी ऐसी पैसों की ज़रूरत को पूरा करने के लिए I F C I venture capital fund नाम की एक संस्था है जो कि उन्हें ये फैसिलिटी प्रोवाइड करेगी। तो इसमें बेसिकली क्या था, देश में नए बिजनेस को सेटअप करना था through facilitating find funding of venture capital, venture involving इनोवेटिव प्रोडक्ट्स, प्रोसेस और टेक्नोलॉजी। तो जो ऐसे बिजनेसेस हैं जो कि इनोवेटिव आइडिया रखते हैं, जो इनोवेटिव प्रोडक्ट बनाने वाले हैं, अचानक कि बिजली इससे आपको बन के आ जाएगी, घर बैठे बिजली आप बना सकते हो, तो इनोवेटिव उनका प्रोडक्ट है, प्रोसेस यहाँ पे उनका हो रहा है, टेक्नोलॉजी, ऐसे जगह पे ये पैसा प्रोवाइड करवाती है ऐसे बिजनेस को, छोटे बिजनेस स्टार्टअप जो होते हैं। आईसीआईसीआई वेंचर कैपिटल भी ऐसा ही एक वेंचर कैपिटल है जो कि आपको प्रोवाइड करवाता है किसी बिजनेस को, जो नए नए एंटरप्रेन्योर होते हैं इनको प्रोवाइड करवाएगा क्या, लोन, एक तरह का फाइनेंस प्रोवाइड करवाता है। अब इसके अंदर में बेसिकली कौन, टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए वो सभी बिजनेस होंगे जिनको ये लोन प्रोवाइड कराएगा। कौन कौन, कंप्यूटर क्षेत्र हो सकता है, केमिकल बायोटेक्नोलॉजी हो सकता है, एनवायरनमेंट हो सकता है, इंजीनियरिंग, एनवायरनमेंट इंजीनियरिंग का सेक्शन हो सकता है, ये आएंगे। और T F C I, T F C I का फुल फॉर्म है tourism finance corporation of India limited. Tourism यानी कि जो बाहर से सैलानी घूमने आते हैं, तो उस क्षेत्र को डेवलप करने के लिए कोई पार्क हो सकता है, कोई, कोई मॉन्यूमेंट, जैसे आप इंडिया गेट हो सकता है, तो आसपास के एरिया को और ज़्यादा अट्रैक्टिव और खूबसूरत बनाने के लिए यहाँ पे पैसे खर्च किए गए हैं। तो इसको डेवलप करने का काम किसका है, इसके लिए फाइनेंस प्रोवाइड करवाने का काम किसका है, किसी संस्था को जो डेवलप कर रही है वो टी एफ सी आई है। तो यहाँ पे ऐसे हमने वित्तीय संस्थानों के बारे में डिस्कस किया जो कैपिटल मार्केट का हिस्सा होते हैं। फिर आता है फाइनेंशियल रेगुलेशन। फाइनेंशियल रेगुलेशन यानी वित्तीय विनियमन। इसके अंतर्गत क्या होगा, कुछ जो रेगुलेशन है, जैसे मैंने देख, बताया था आपको कि आरबीआई यहाँ पे क्या करती है, बैंकिंग क्षेत्र के अंदर में रेगुलेटर का काम करती है, वो डायरेक्शन देती है। यहाँ पे कौन-कौन, सबसे पहले कौन-कौन से इंस्टीट्यूशन है जो ऐसा काम करती हैं, वो है आरबीआई यानी reserve bank of India, SEBI यानी security and exchange board of India, फिर IRDA insurance regulatory development authority. तो ये हो गया इंश्योरेंस के सेक्टर में। आरबीआई का काम क्या है, बैंकिंग। सेबी का काम क्या है, शेयर मार्केट में देखना। आर आईआरडीए का काम क्या है, इंश्योरेंस यानी बीमा क्षेत्र से जुड़ी हुई सभी नियमों का क्या करना, जो भी कार्य होंगे उनका विनियमन करना यानी उनकी मॉनिटरिंग करना। P F R D A, P F R D A यानी कि पेंशन से जुड़े हुए जो भी pension fund regulatory development authority, ये इससे पेंशन फंड से जुड़े हुए सभी ऐसे जो काम होंगे उन पे मॉनिटरिंग करेगी, उसके लिए अपने दिशा निर्देश जारी करेगी। और फिर F M C, F M C यानी कि फॉरवर्ड मार्केट कमीशन, एफएमसी यानी फॉरवर्ड मार्केट कमीशन। यहाँ पे क्या होता है फॉरवर्ड मार्केट कमीशन के अंदर में बेसिकली कोई कमोडिटी यानी कि जो वस्तु होती है उनका, जैसे शेयर मार्केट में किसी कंपनी को पैसे चाहिए होती है तो वो प्रतिभूति पेपर के बेसिस पे होती है यहाँ पे कि वो आपको एक सर्टिफिकेट देगी, आपने उनके कंपनी में पैसा लगाया। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, भविष्य में बेचे जाने वाले जो सामान होते हैं उनकी भी यहाँ पे एक आ, हम उनको भी एक मार्केट प्रोवाइड करवाते हैं फ्यूचर में कि आपने कोई सामान खरीदना है, मान के चलिए मैं एक खरीदार हूँ, मैं होलसेल में बेचूँगा उसे, तो यहाँ पे थोक में खरीदने जा रहा हूँ। क्या खरीदने जा रहा हूँ? एग्रीकल्चरल कोई प्रोडक्ट, मुझे गेहूँ चाहिए, ठीक है, कितना चाहिए? एक क्विंटल गेहूँ चाहिए, और वो एक क्विंटल गेहूँ मैं किसी एक फार्मर से खरीदूँगा। तो यहाँ पे एफएमसी के अंदर में क्या होगा कि उस व्यक्ति को पहले ही बोल दिया जाएगा, हम दो लोगों के बीच में कि आपको जो समय पे प्रोवाइड करवा सकता है, दो लोगों को मिलाएगा, एक खरीदने वाला एक बेचने वाला। बेचने वाला एक फार्मर है और फार्मर यहाँ पे आके क्या काम करेगा, वो मुझे प्रोवाइड करेगा अपनी तरफ से गेहूँ एक क्विंटल, और एक निश्चित समय के अंदर में हम दोनों के बीच में डील हो गई और फ्यूचर में मुझे क्या मिल जाएगा, भविष्य में क्या मिल जाएगा, वो एक क्विंटल गेहूँ एक निश्चित समय के लिए। और यहाँ पे जो पैसा का लेन देन होता है वो पहले ही डिसाइड हो गया होता है कि एक क्विंटल गेहूँ आप इतने रुपए में बेचेंगे। ये future market forward market commission के अंडर में होता है, एफएमसी के अंडर में होता है। यहाँ पे भविष्य में commodity future market, it deals with the commodity in future market. अब यहाँ पे कौन-कौन सी चीजें, खाद्य से रिलेटेड वस्तु जैसे ऑयल सीड होते हो सकते हैं, जो तेल के बीज हो सकते हैं, उसमें आप व्यापार कर सकते हैं। ऐसे करीबन आप विकीपीडिया में से भी जाके इसकी एग्जैक्ट डिटेल्स निकाल सकते हैं कि वर्तमान में एफएमसी के अंदर में कितने प्रोडक्ट, क्योंकि ये चेंज हो सकते हैं, फ्रीक्वेंट बेसिस पे चेंज हो सकते हैं। भले इस पे क्वेश्चन नहीं आते हैं, लेकिन आपको मैं फिर भी एक डिटेल के लिए बता सकता हूँ कि आप इस सोर्स में से वो इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं कि अभी वर्तमान में कितने प्रोडक्ट्स हैं जो कि एफएमसी के अंदर में आते हैं। एक तो ये खाद्य पदार्थों के ऊपर में भी डील करता है, इनका, इनको मार्केट प्रोवाइड करवाता है फ्यूचर भविष्य के लिए। उसके साथ ही यहाँ पे जो रॉ मटेरियल्स होते हैं जैसे जूट, जूट से कच्चा जूट, जूट से बनी हुई उत्पाद, और साथ ही साथ एक और चीज़ बुलियन। बुलियन का मतलब होता है जो कीमती, कीमती मेटल्स होते हैं जैसे गोल्ड, सिल्वर, सोना और चांदी, ये दो महँगी धातु है, इनके ऊपर में भी व्यापार होता है। ये आ जाते हैं एफएमसी के अंदर में। तो यहाँ पे अभी एफएमसी जो है 2015 सितंबर 2015 के महीने में श्री अरुण जेटली उस समय के क्या थे, वित्त मंत्री थे, उन्होंने एफएमसी के विलय की यहाँ पे घोषणा की थी। गवर्नमेंट की तरफ से प्रेस रिलीज आया था, नोटिफाई कर दिया गया था कि एफएमसी को अब हम सेबी के अंदर में आ, उसका विलय करवाएँगे। तो अब ये जो है सेबी इसका कंट्रोलर है एफएमसी का बेसिकली। तो यहाँ पे सेबी है, अलग से एफएमसी इसलिए बताया क्योंकि ये फ्यूचर मार्केट के अंदर में काम करती है। फॉर फ्यूचर में जो कमोडिटी आप बेचेंगे उसके ऊपर में पहले डील होता है। अब स्पेशल स्टैट्यूट्स यानी एसबीआई भले आरबीआई के दिशा निर्देशों का पालन करती है, लेकिन एसबीआई जो है वो एक पार्लियामेंट के एक्ट के तहत आती है। यहाँ पे जब बैंकिंग सिस्टम पढ़ेंगे तो आपको ये जानने को मिलेगा कि एसबीआई कब आई थी और उससे किस तरह से लाया गया था। तो गवर्नमेंट का यहाँ पे अधिनियम है कुछ जो एसबीआई को शक्तियाँ देता है उसकी वित्तीय प्रशासन के लिए। एसबीआई हो गया, फिर एलआईसी हो गया, फिर जीआईसी हो गया, और जो पब्लिक सेक्टर यानी कि जो सरकारी क्षेत्र के बैंक जो भी यहाँ पे होंगे वो सब अपने स्पेशल स्टैट्यूट्स यानी कि कुछ संसद के द्वारा दी गई अधिनियमों का हवाला देकर शक्तियाँ प्राप्त करती हैं। ये हो गया। फिर गवर्नमेंट इन्वॉल्वमेंट यहाँ पे सेंट्रल और स्टेट, देखिए जैसे एक एग्जांपल देता हूँ, राज्य केंद्र स्तर पे और राज्य स्तर पे भी कुछ ऐसे वित्तीय संस्थाएँ हैं जिनका नियमन केंद्र सरकार के द्वारा या राज्य सरकारों के द्वारा होता है। अब यहाँ पे फाइनेंस मिनिस्ट्री जो है वो क्या करती है, यहाँ पे उसका भी हस्तक्षेप होता है कुछ बैंकों के अंदर में। तो जब फाइनेंस मिनिस्ट्री यहाँ पे किसी वित्तीय संस्थान के अंदर में इंटरवीन करती है यानी कि इंटरफेयर करती है, वो कंडीशन हो जाता है गवर्नमेंट के इन्वॉल्वमेंट का, यानी कि गवर्नमेंट भी यहाँ पे एक नियामक के रूप में, नियम बनाने के रूप में काम कर रही है। जैसे आरआरबी आप देखते हैं, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, यहाँ पे केंद्र सरकार, फिर एक हिस्सा केंद्र सरकार का, कुछ हिस्सा यहाँ पे आप देखते हैं राज्य सरकार का, और फिर एक स्पॉन्सर बैंक होता है। ये क्या करते हैं, आरआरबी में पैसा लगाते हैं। लेकिन यहाँ पे जो नियम होंगे आरआरबी में, इनके सामंजस्य के थ्रू गवर्नमेंट के, सेंट्रल गवर्नमेंट के और स्टेट गवर्नमेंट के फॉलो करने को यहाँ पे मिलते हैं। ठीक है, यहाँ पे आ, स्टेट कोऑपरेटिव बैंक्स जो होते हैं, राज्य जो सहकारी बैंक होते हैं, वो भी आप एग्जाम्पल के फॉर्म में ले सकते हैं। अब फाइनली यहाँ पे आता है फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म। इस वीडियो के ऑलमोस्ट एंड वाला सेक्शंस में ये फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म यानी वित्तीय क्षेत्र के सुधार, वित्तीय क्षेत्र के सुधार, फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म, इसके बारे में देखते हैं। यहाँ पे एक नरसिम्हन कमेटी आई थी सबसे पहले में, नरसिम्हन, नरसिम्ह, नरसिम्हन, ये जो कमेटी थी, ये नरसिम्हन कमेटी दो बार आई थी। पहला साल उन्नीस सौ इक्यानवे में, जिसने वित्तीय सेक्टर के रिफॉर्म के बारे में बताया था, तो इसको हम अभी वाले वीडियो के अंदर में डिस्कस करेंगे। और दूसरा यहाँ पे financial sector legislative reform commission आया था, वित्तीय क्षेत्र के विधायी सुधार आयोग का गठन हुआ था, वित्तीय क्षेत्र के विधायी सुधार आयोग F S L R C, ये जो इंग्लिश का हिंदी में मैंने बताया आपको, F S L R C, ये आपको B N Srikrishna, B N Srikrishna की अध्यक्षता में देखने को मिलता है।
ये जो बी एन श्री कृष्णा है, इनके बारे में करंट अफेयर का एक और बात बता देता हूँ। हाल फिलहाल के दिनों में यहाँ पे एक और कमेटी का गठन हुआ था, एक समिति बनी थी जो न्यूज़ में थी, वो थी सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जो जज थे, जिनको हम अभी बी एन श्री कृष्णा के नाम से जान रहे हैं, ये वाला यहाँ पे है ना, 2011 में जो कमीशन बना था। तो यहाँ पे अभी अभी एक और कमीशन कमेटी का गठन हुआ, जिन्होंने अपनी जो रिपोर्ट है डाटा प्रोटेक्शन फ्रेमवर्क के बारे में, जो हमारा निजी डाटा होता है, जो डाटा हम कह रहे हैं यहाँ पे, डाटा के प्रोटेक्शन के लिए, उसकी सुरक्षा के लिए कानून बनाने की दृष्टि से एक कमेटी का गठन हुआ था। उसके अध्यक्ष थे बी एन श्रीकृष्णा। तो बी एन श्रीकृष्णा अभी डाटा प्रोटेक्शन फ्रेमवर्क, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। डाटा प्रोटेक्शन जहां भी आए, ठीक है, डाटा सुरक्षा के ऊपर में जहां भी आए, जो जानकारी है उसकी सुरक्षा से जुड़े हुए अगर क्वेश्चन आता है प्रीलिम्स में, तो आप ये जरूर मेंशन करिए कि बी एन श्रीकृष्णा उसके अध्यक्ष थे, उनकी अगुवाई में हुआ था। अब डिस्कस करते हैं जो मेन रिकमेंडेशंस दिए गए थे किसके द्वारा, आपके आ, ये जो कमेटी थी। फर्स्ट यहाँ पे जो डिस्कस करेंगे वो है नरसिम्हन कमेटी। तो नरसिंह नरसिम्हम कमेटी जो है वन, उसके जो सुझाए गए फाइनेंशियल सेक्टर के रिफॉर्म थे उसको यहाँ पे डिस्कस करते हैं। यहाँ पे सबसे पहली बात बोली गई थी कि रिडक्शन इन लिक्विडिटी रेशियो, तरलता अनुपात में कमी लाना। तरलता अनुपात में कमी लाना यानी कि दो रेट्स होते हैं यहाँ पे किसी बैंक को मान्य होते हैं, और ये कौन मनवाता है, ये मनवाने वाला होता है R B I, Reserve Bank of India. तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो होता है वो बोलता है कि आप हर बैंक को यहाँ पे जो बैंकिंग सेवा दे रहा है वो हर एक कमर्शियल, शेड्यूल कमर्शियल बैंक को यहाँ पे क्या करना होगा, सी आर आर और एस एल आर, ये दो तरह के रेट्स होते हैं, इसको मेंटेन करना होगा। तो यहाँ पे क्या हुआ था, उस समय काफी हाई फाई थे, ठीक है, उन्नीस सौ इक्यानवे में जब ये रिपोर्ट, जब कमेटी बनी, उन्होंने अपने रिपोर्ट दी और बोला कि पहले तो आप तरलता अनुपात में कमी लाइए, तरलता अनुपात लिक्विडिटी रेशियो, तो ये कौन-कौन से इसमें रेशियो आते हैं, अनुपात कौन-कौन से आते हैं, सी आर आर और एस एल आर नाम के दो अनुपात आते हैं, दो रेशियो आते हैं, तो इनको 25% तक कम करने की बात बोली गई। फिर बोला abolition of directed credit programme, यानी कि प्रत्यक्ष क्रेडिट कानून का उन्मूलन करना। अब प्रायोरिटी सेक्टर को आपको डिसाइड करना था, जैसे मैंने पिछली वीडियोस में एक बार कहा था कि यहाँ पे प्रायोरिटी सेक्टर होती थी गवर्नमेंट की कि वो खाद्य के क्षेत्र में, हाउसिंग के क्षेत्र में और कृषि के क्षेत्र में, शिक्षा स्वास्थ्य के क्षेत्र में प्रायोरिटी डिसाइड करे कि कहाँ कितना पैसा लगाना है। तो यहाँ पे गवर्नमेंट को फिर से प्रायोरिटी डिसाइड करनी पड़ गई कि वो अपना पैसा मनमाने ढंग से इन क्षेत्रों में फूक रहा था। तो यहाँ पे क्या हो रहा था कि जो आ, सरकार की तरफ से पैसा है वो अननेसेसरी वेस्ट ना हो, इसीलिए। और साल उन्नीस सौ इक्यानवे का समय आप याद रखिए आर्थिक सुधार का है, उसी समय पे नरसिम्हन कमेटी ने आपको रिकमेंडेशंस दी है। फिर abolition of directed credit programme, तो आपको गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, खत्म करना चाहिए, अबॉलिश करना चाहिए डायरेक्टेड क्रेडिट। कुछ एक पर्टिकुलर क्षेत्रों के अंदर में उनके विकास के लिए जो आपने प्रोग्राम बनाए हैं वहां पे आप सीधा सीधा क्रेडिट यानी उधार नहीं देंगे, ऋण ऐसे प्रोवाइड नहीं करेंगे। Free determination of interest rate, free determination मतलब आरबीआई क्या करेगा, यहाँ पे कानून बनाएगा और बोलेगा कि आप इतना परसेंट इंटरेस्ट चार्ज करोगे अगले कंज्यूमर से। अगर आप लोन दोगे, छोटे बैंकों को बोल रहे हैं, लोन दोगे तो आपको सात परसेंट आठ परसेंट इंटरेस्ट देना होगा। अब यहाँ पे ये आरबीआई की बाध्यता है, लेकिन यहाँ पे आज़ाद करना है किसको, बैंकों को, ताकि वो भी कुछ पूंजी बना सकें, वो कुछ प्रॉफिट कमा सकें, इसीलिए बैंकों को आज़ादी मिलनी चाहिए। Free determination of interest rate, ब्याज दरों का निःशुल्क, स्वतंत्र, निःशुल्क की जगह आप यहाँ वो जानेंगे स्वतंत्र, स्वतंत्र रूप से निर्धारण। ये जो निःशुल्क लिखा है ना, आप इसको ये मानिए कि ये गलत है, और यहाँ पे आपको होना चाहिए स्वतंत्र, स्वतंत्र रूप से आप निर्धारण कर सकते थे किनका, ब्याज दरों का। फिर improvements in accounting systems of of the banks, जो बैंकिंग सिस्टम है उसके अंदर में जो अकाउंटिंग होता है, बैंकों का लेखा जोखा, उस प्रणाली में और ज़्यादा सुधार, ताकि हम पारदर्शिता देख सकें और बेहतर तरीके से बैंकों की कार्य प्रणाली को व्यवस्थित किया जाए। ये एस्टैब्लिशमेंट ऑफ स्पेशल ट्रिब्यूनल्स, देखिए यहाँ पे बहुत सारे बैंक जो लोन देते हैं वो वापस नहीं आता है। ऐसी कंडीशन में क्या होता है, ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि जो स्पेशल ट्रिब्यूनल्स होंगे यहाँ पे उस जो डिस्प्यूट का कि इन्होंने लोन दिया और लोन देने के बाद में इनको पैसा नहीं आया, तो वहाँ पे एक बैंक होना, एक, एक ट्रिब्यूनल यानी कि एक संस्था होनी चाहिए जो आपको कानूनी फैसले, न्यायाधिकरण हो जो कानूनी फैसले दे। तो उसके लिए यहाँ पे एस्टैब्लिशमेंट ऑफ स्पेशल ट्रिब्यूनल की बात की गई। फिर रिकंस्टिट्यूशन ऑफ बैंकिंग सिस्टम यानी कि जो बैंकिंग प्रणाली है उसका फिर से पुनर्गठन हो, ताकि यहाँ पे हम क्या देख सके, उसको और आज़ादी, आज़ादी मिल सके। जैसे आरआरबी है, रीजनल रूरल बैंक, इनको और ज़्यादा क्या मिलनी चाहिए, थोड़ी फ्रीडम मिलनी चाहिए, ताकि ये आज़ादी मिलनी चाहिए कि वो बैंकिंग सिस्टम के जो आरआरबी में कुछ ऐसा ग्रामीण क्षेत्रीय जो बैंक होते हैं पूर्ण बैंकिंग सिस्टम का वो हिस्सा नहीं हो पाते हैं। कई बार वो जो बड़ी बैंक होती हैं एसबीआई, उस जैसे इसको फैसिलिटी देने की इजाज़त नहीं होती है, तो ये आज़ादी इनको मिलनी चाहिए। इसीलिए बोला गया कि reconstitution of banking system, banking system में हम देखना चाहिए कि और ज़्यादा हम मजबूती दे सकें ऐसे कुछ बैंकों को, तो फिर पुनर्गठन होना चाहिए इन्हीं का।
एबॉलिशन ऑफ ब्रांच लाइसेंस, आप लाइसेंस ले, ब्रांच खोलना है, आरबीआई से परमिशन लेना है, तो ये वाली भी चीज़ जो है उसको थोड़ा लिबरलाइज करना है, उदारीकृत करना है। फॉरेन बैंकिंग, विदेश से आने वाली बैंकिंग को, जो बैंक है उनको भी यहाँ पे उदारीकरण का सामना, उदारीकरण देखने को मिले, यानी कि वो आए यहाँ पे अपनी ऑफिस खोलें, ब्रांच बनाएं, इसकी भी आज़ादी मिले। फिर मोर फ्रीडम टू बैंक्स, यानी कि बैंकों को ज़्यादा आज़ादी मिलनी चाहिए, आरबीआई के प्रतिबंधों का सामना ना करना पड़े। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, यहाँ पे जो है वित्तीय संस्थान है और ज़्यादा से ज़्यादा खोले जा सके ताकि फाइनेंशियल इंक्लूजन, लोगों को और वित्तीय सेवाओं से जोड़ा जा सके। फिर एंडिंग ऑफ ड्यूअल कंट्रोल, यानी कि फाइनेंस मिनिस्ट्री जो है, वित्तीय जो मंत्रा वित्त मंत्रालय जो है और आरबीआई, ये दो तरह का दोहरा प्रावधान नहीं होना चाहिए कि ये भी कंट्रोल कर रहा है वो भी कंट्रोल कर रहा है, करे तो कोई एक करे और एक तरह के कानून यहाँ पे हो, इसकी बात हुई थी पहले वाले में, कम से कम ग्यारह, दस ग्यारह रिकमेंडेशंस उनके थे। फिर इसकी आवश्यकता क्यों थी, कौन सा वाला F S L R, F S L R, F S L R C दो हज़ार ग्यारह है ना, जो बी एन श्रीकृष्णा वाली थी। अब इसको डिस्कस करते हैं और इनके रिकमेंडेशंस को देखेंगे। पहली चीज कि ये एफ एस एल आर सी ये आखिर आया क्यों, इसका गठन क्यों हुआ, इस कमीशन का गठन क्यों हुआ था। पहली चीज थी कि भारत की जो वित्तीय संस्थान थी इसमें कानूनी रूप से और ज़्यादा मजबूती लाई जा सके ताकि इनका बेहतर प्रबंधन हो सके और जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे बैंकिंग सेवाएं हम देख रहे हैं बदलते डायमेंशन के अंदर, वहां पे हम भारत की जो वित्तीय सेवाएं हैं उसको और ज़्यादा मजबूती प्रदान करें, ये इसका मेन फोकस था। अब इन्होंने जो रिकमेंडेशन दिए था वो कुछ इस प्रकार है। पहली चीज, यहाँ पे जो हमारी विधायी ढांचा है, है ना, उसको हमको मजबूत करना है। आ, किसके, बैंकिंग और नॉन बैंकिंग जो सेक्टर होगा, फाइनेंशियल सेक्टर बेसिकली वित्तीय जो क्षेत्र है उस पर हमको मजबूती लानी है। कानूनी रूप से आ, जो यहाँ कानून बनेंगे इनके रेगुलेशन के लिए, इनके नियमन के लिए, उस चीज़ को देखा जाए। और यहाँ पे जो मौजूदा नियम है, restructuring existing regulatory agencies and creating new agencies wherever needed. देखिए यहाँ पे जो वर्तमान में रेगुलेटरी एजेंसीज है जैसे कि आरबीआई, सिडबी, नाबार्ड, ये रेगुलेटरी बॉडीज हो गई, ठीक है, सेबी रेगुलेटरी बॉडी हो गई, कहाँ पे Financial Market के, फाइनेंशियल सेक्टर के अंडर में। तो यहाँ पे उनको रिस्ट्रक्चर करना है, यानी कि फिर से उनको पुनर्गठित करना है और शक्तियां प्रोवाइड करनी है, और अगर लगे तो उस जगह पे नई एजेंसीज भी बनाई जाएं, इसके बारे में भी बात हुई थी। किसमें, ये जो F S L R C जो कमीशन आई थी उसके अंतर्गत। आज इस लेक्चर में Financial Market के बारे में शुरुआती कुछ जानकारियों पर बात की है और उम्मीद है कि आप काफ़ी कुछ इससे सीख चुके होंगे। I request कि अगली वीडियोस को ज़रूर देखें। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें और व्यस्त रहें। See you next time.